Hello friends, welcome to study with king production YouTube channel. दोस्तों, आज की वीडियो जो है आपके आने वाले किसी भी एग्जाम के लिए, खास करके Railway GROUP D और एनटीपीसी का सेवन फ़ेज़ का एग्जाम बचा हुआ है, ये दोनों एग्जाम को तो कवर करेगा ही करेगा ये वीडियो, और अन्य किसी भी वनडे एग्जाम को कवर करेगा जिसमें भी GK पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं Speedy GK revise yourself के वॉल्यूम टू के पार्ट सेवनटीन को। इससे पहले हम लोगों ने जो है पार्ट सिक्सटीन तक के वीडियो आप लोग को प्रोवाइड करा दिया था। अगर आप लोगों ने पार्ट सिक्सटीन तक के वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो उसे जरूर देख ले, ताकि आपको एग्जाम में GK से एक भी प्रश्न ना छूटे। और हाँ दोस्तों, अगर आपको किसी बुक का पीडीएफ लेना है तो नीचे इंस्टा मोजो का जो लिंक दिया हुआ है उसे क्लिक करके व्यू स्टोर करके सारे पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं सबसे लोएस्ट फी में। तो चलिए गाइस शुरू कर लेते हैं। शुरू करने से पहले आपको बता दूं, अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, ताकि आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले टाइम टू टाइम आपके मोबाइल में ऑटोमेटिक आपको मिलता रहे। तो चलिए गाइस शुरू कर लेते हैं इस वीडियो को ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करके। तो चलिए शुरू करते हैं। और यह जो है पहला प्रश्न है, देखिए राउरकेला जो है इस्पात कारखाना यानी कि राउरकेला स्टील प्लांट किस देश के जो है किस देश के सहयोग से स्थापित किया गया था? तो राउरकेला इस्पात कारखाना जो है यह जो है जर्मनी देश के सहयोग से जो है यह स्थापित किया गया था। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हट जाएगा। नेक्स्ट है नापता झाकरी जल विद्युत परियोजना जो है भारत के किस राज्य में स्थित है? तो नापता झाकरी जल विद्युत परियोजना जो है भारत के हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हट जाएगा। नेक्स्ट है भारतीय संविधान में न्यायिक पूर्वावलोकन का अधिकार जो है किस देश के संविधान से लिया गया है? तो भारतीय संविधान में न्यायिक पूर्वावलोकन का अधिकार जो है यह लिया गया है अमेरिका देश के संविधान से। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हट जाएगा। नेक्स्ट है किस राजवंश के शासनकाल में सर्वाधिक सोने के सिक्के जारी किए गए थे? तो गुप्त राजवंश के शासनकाल में, गुप्त वंश के शासनकाल में जो है सर्वाधिक सोने के सिक्के जारी किए गए थे। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों को भारत से निकालने के लिए किसके सहायता मांगी थी? तो टीपू सुल्तान ने जो है अंग्रेजों को भारत से निकालने के लिए जो है इन्होंने नेपोलियन की सहायता मांगा था। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है प्रत्येक वर्ष जो है एड्स दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष जो है एड्स दिवस यह मनाया जाता है एक दिसंबर को। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है भारत का कौन सा राज्य जो है ऐसा राज्य है जिसका अपना अलग संविधान था? यहाँ पर था हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि तीन सौ सत्तर को हटा दिया गया है। तो यह जो था पहले कौन था? जम्मू कश्मीर, ठीक है। अब जो है जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश बन गया है, तो ये राज्य नहीं रहा। लेकिन अगर इस क्वेश्चन के हिसाब से कहा जाए कि ऐसा कौन सा राज्य था जिसको संविधान ने अलग कर दिया था, ठीक है, तो इस क्वेश्चन के अनुसार जो है ये प्रश्न सही हो जाएगा कि ऐसा कौन सा राज्य है जिसका अपना अलग संविधान था, तो यह था जम्मू कश्मीर पहले, ठीक है। लेकिन तीन सौ सत्तर हटाने के बाद जो है ये, लेकिन अभी केंद्र शासित प्रदेश बन गया है ये जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट है भारत में पिन कोड की शुरुआत जो है कब हुई थी? तो भारत में पिन कोड की शुरुआत जो है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी को हुई थी। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, छठी अनुसूची के तहत कौन सा ऐसा राज्य जो है जिसके राजनीतिक प्रशासन के तहत सम्मिलित नहीं किया गया है? तो छठी अनुसूची के तहत जो है ऐसा राज्य जो है यह है मणिपुर, जिसको जनजाति प्रशासन के तहत सम्मिलित नहीं किया गया है मणिपुर को। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर हट जाएगा। नेक्स्ट है, शहद का मुख्य अवयव जो है कौन है? तो शहद का मुख्य अवयव जो है यह है फ्रक्टोज, ठीक है, क्या है? फ्रक्टोज जो है शहद का प्रमुख अवयव है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, भारत आने वाला पहला ब्रिटिश जलतोप जो है कौन था? तो भारत में आने वाला पहला ब्रिटिश जलतोप था रेड ड्रैगन, ठीक है, रेड ड्रैगन जो था यह सबसे पहले भारत आया था ब्रिटिश जलतोप। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, स्वराज शब्द का प्रयोग, स्वराज शब्द का प्रयोग पहली बार कब किया गया था? तो स्वराज शब्द का प्रयोग जो है पहली बार 1906 ईस्वी में किया गया था। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, संघ एवं राज्य का वर्णन जो है किस सूची में किया गया है? तो संघ एवं राज्यों का वर्णन जो है यह पहली सूची में किया गया है, पहली अनुसूची में, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, संविधान संशोधन की पद्धति किस देश के संविधान से ग्रहण किया गया है? तो संविधान संशोधन की पद्धति जो है यह दक्षिण अफ्रीका देश से लिया गया है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, गौतमी पुत्र जो है सतकर्णी किस वंश का शासक था? तो गौतमी पुत्र सतकर्णी जो थे यह थे सातवाहन वंश के शासक थे। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, गुरु अर्जुन देव जो है किस मुगल शासक के समकालीन थे? तो गुरु अर्जुन देव जो थे यह जहांगीर मुगल शासक के जो है समकालीन थे। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, होयसल शासकों की राजधानी कहाँ स्थापित थी? तो होयसल शासकों की राजधानी जो है यह द्वार समुद्र जो है स्थापित थी। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, एन एच वन जो है किसे जोड़ता है? तो एन एच वन जो है दिल्ली से अमृतसर को जोड़ता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, किस ग्रह पर सूर्य पश्चिम में उगता है और पूर्व में डूबता है? तो शुक्र ग्रह पर जो है सूर्य जो है शुक्र ग्रह पर सूर्य पश्चिम में उगता है और पूर्व में डूब जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, संभाजी को फांसी किसके शासनकाल में दी गई थी? तो संभाजी को फांसी दिया गया था औरंगजेब के शासनकाल में। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, भूमि सुधार संबंधी अधिनियम का संबंध जो है किस अनुसूची से है? तो भूमि सुधार संबंधी अधिनियम जो है यह यह है नौवीं अनुसूची से इसका संबंध है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, हम दर्द जो पुस्तक है हम दर्द, इसके लेखक जो है कौन है? तो हम दर्द पुस्तक के लेखक जो है मोहम्मद अली जिन्ना है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, नींबू रस का पीएच मान जो है लगभग कितना होता है? तो नींबू के रस का पीएच मान जो है लगभग 2.4 होता है अप्रोक्स में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, संवैधानिक पदों पर बैठे व्यक्ति के वेतन भत्ते का वर्णन किस अनुसूची में वर्णित है? तो संवैधानिक पदों पर जो बैठे व्यक्ति है उनके वेतन भत्ते का जो वर्णन है यह जो है द्वितीय अनुसूची में इसका वर्णन किया गया है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा।
नेक्स्ट है सिनकोना का वृक्ष जो है किस क्षेत्र में मिलते हैं? तो सिनकोना का वृक्ष जो है यह मिलता है विषुवतीय क्षेत्र में, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है बारहवीं अनुसूची का संबंध जो है किससे है? तो बारहवीं अनुसूची जो है, बारहवीं अनुसूची इसका संबंध है नगर पालिका से, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा, जिसको बोलते हैं म्युनिसिपैलिटी से संबंध है, बारहवीं अनुसूची का संबंध म्युनिसिपैलिटी से है। नेक्स्ट है ग्रीनविच रेखा कहाँ से गुजरती है? तो ग्रीनविच रेखा जो है यह यूनाइटेड किंगडम से गुजरती है, यानी कि यूके से गुजरती है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है रंगून जो है किस नदी के तट पर स्थित है? तो रंगून जो है यह इरावती नदी के तट पर स्थित है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है पाक जल डमरू मध्य जो है भारत के किस राज्य के नज़दीक स्थित है? तो पाक जल डमरू मध्य जो है भारत के तमिलनाडु राज्य के नज़दीक स्थित है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है पंचायती राज का संबंध जो है किस अनुसूची से है? तो पंचायती राज का संबंध जो है यह ग्यारहवीं अनुसूची से है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है कुकी जनजाति जो है किस राज्य के निवासी है? तो कुकी जनजाति जो है यह मणिपुर राज्य का निवासी है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है ड्यूस मार्क जो है, ड्यूस मार्क किस देश की मुद्रा है? तो ड्यूस मार्क जो है यह जर्मनी देश की मुद्रा है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है लौह तत्व का सबसे अच्छा स्रोत माना जाता है किसको? तो लौह तत्व का सबसे अच्छा स्रोत जो है यह माना जाता है पालक को, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। पालक जो होता है, साग जो होता है, इसी का, इसी में जो है सबसे ज़्यादा लौह तत्व पाया जाता है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है कोणीय वेग का इकाई क्या है? तो कोणीय वेग की इकाई है रेडियन पर सेकेंड, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है रिचर्ड एटनबरो की फिल्म जो है गांधी, गांधी में महात्मा गांधी का अभिनय जो है किसने किया था? तो रिचर्ड एटनबरो की जो फिल्म है गांधी, इसमें महात्मा गांधी का अभिनय जो है यह बेन किंग्सले ने किया था, बेन किंग्सले ने, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है किसी राज्य के विधानसभा का सभापति अपना इस्तीफा जो है किसको सौंपता है? तो किसी राज्य का जो विधानसभा है उसके सभापति जो है अपना इस्तीफा सौंपेगा, किसको सौंपेगा? उपसभापति को, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य जो है किस देश के संविधान से लिया गया है? तो मौलिक कर्तव्य को लिया गया है भारतीय संविधान में सोवियत संघ से, यानी कि रूस से लिया गया है, यूएसएसआर से लिया गया है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी जो है कौन है? तो दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी जो है गोदावरी है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान जो है किस लिए प्रसिद्ध है? तो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान जो है यह बाघ के लिए प्रसिद्ध है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है चकमा जो है किस देश में बोली जाने वाली भाषा एवं निवासी है, यानी कि चकमा जो है कौन से देश का बोली जाने वाली भाषा है और निवासी भी है चकमा, तो यह जो है किस देश में होता है? तो यह होता है बांग्लादेश में, ठीक है। तो बांग्लादेश के निवासी को क्या कहते हैं? चकमा कहते हैं। और यहाँ पे जो है चकमा एक भाषा भी है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा, यानी कि चकमा एक भाषा भी है और निवासी को भी कहा जाता है। ये कहाँ है? बांग्लादेश में बोले जाने वाली भाषा को कहा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है लिग्नाइट जो है किसका एक प्रकार है? तो लिग्नाइट जो है यह कोयला का एक प्रकार है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है प्रवासी भारतीय दिवस जो है कब मनाई जाती है? तो प्रवासी भारतीय दिवस जो है यह मनाया जाता है 9 जनवरी को प्रत्येक साल, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है योग दिवस जो है किस तिथि को मनाया जाता है? तो योग दिवस जो है यह प्रत्येक साल 21 जून को मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है महात्मा गांधी जो है अपने जीवन काल में एक बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष जो है कहाँ पर बने थे? तो महात्मा गांधी जी जो थे यह अपने जीवन काल में एक बार ही जो है तो महात्मा गांधी जी जो थे अपने जीवन काल में एक बार ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे और यह बने थे बेलगांव अधिवेशन में, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाई जाती है? तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस जो है यह मनाया जाता है 28 फरवरी को, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है टिहरी बांध जो है भारत के किस राज्य में स्थित है? तो टिहरी बांध जो है यह उत्तराखंड राज्य में स्थित है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है भारतीयों के लिए महान सिल्क मार्ग को किसने आरंभ करवाया था? तो भारतीयों के लिए महान सिल्क मार्ग को जो है कनिष्क ने आरंभ करवाया था, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है किस दो मुगल बादशाह ने अपनी आत्मकथा स्वयं लिखे थे? तो जहांगीर और बाबर, जहांगीर और बाबर ने जो है अपनी आत्मकथा स्वयं लिखे थे, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है वायुसेना दिवस किस तिथि को मनाई जाती है? तो वायुसेना दिवस जो है यह मनाया जाता है 8 अक्टूबर को, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है किस विटामिन की कमी से दांत हिलने लगते हैं? तो दांत हिलने लगता है या विटामिन सी की कमी से, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है सजग रहो, सजग रहो किसका आदर्श वाक्य है? तो सजग रहो जो है यह स्काउट का आदर्श वाक्य है, स्काउट में कहता है सजग रहो, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा, स्काउट का आदर्श वाक्य है सजग रहो। नेक्स्ट है संघीय मंत्री परिषद जो है किसके प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होता है? तो संघीय मंत्री परिषद जो है यह लोकसभा के प्रति जो है सामूहिक रूप से उत्तरदायी होता है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है सुशासन दिवस जो है किस तिथि को मनाई जाती है? तो सुशासन दिवस जो है यह मनाया जाता है 25 दिसंबर को, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है गोवा की राजधानी जो है क्या है? तो गोवा की राजधानी जो है, नेक्स्ट है, गोवा की राजकीय भाषा जो है क्या है? तो गोवा की राजकीय भाषा जो है कोंकणी है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, किसान दिवस किस तिथि को मनाई जाती है? तो किसान दिवस कब मनाया जाता है? तेईस दिसंबर को। कब मनाते हैं? तेईस दिसंबर को जो है किसान दिवस मनाया जाता है। तो किसान दिवस जो है यह मनाया जाता है तेईस दिसंबर को प्रत्येक साल, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, बोंदा पहाड़ जो है भारत के किस राज्य में स्थित है? तो बोंदा पहाड़ जो है यह भारत के उड़ीसा राज्य में स्थित है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, दिसंबर 2004 में सुनामी से कौन से देश सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ था? तो दिसंबर 2004 में सुनामी से सबसे प्रभावित तो दिसंबर 2004 में सुनामी से सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ था इंडोनेशिया देश, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, जीन को सबसे पहले किस वैज्ञानिक ने आइसोलेट किया था? तो जीन को सबसे पहले जो है हरगोविंद खुराना, डॉक्टर हरगोविंद खुराना जो थे, इन्होंने ही सबसे पहले आइसोलेट किया था, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत किससे प्रभावित है? तो ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत जो है लेंज के नियम से जो है प्रभावित है, यानी कि लेंज लॉ से प्रभावित है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, बाल दिवस जो है किस तिथि को मनाया जाता है? तो 14 नवंबर को जो है बालक दिवस मनाया जाता है, यानी कि बाल दिवस मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, भूमध्य सागर जो है किन दो देशों के बीच स्थित है? तो भूमध्य सागर जो है यह जॉर्डन एवं इजराइल देशों के बीच में स्थित है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, टाइफाइड किस अंग को प्रभावित करता है? तो टाइफाइड जो है यह आंत को प्रभावित करता है, आंत अंग को, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, सल्फर के अणु जो है सही सूत्र जो है क्या है? तो सल्फर का अणु सूत्र जो है यह होता है एस एट, ठीक है, एस एट जो है यह सल्फर का सही अणुसूत्र है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, पण जो है पण किस काल की प्रमुख मुद्रा है? तो पण जो है यह मौर्य काल की प्रमुख मुद्रा है, मौर्य काल की, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय पक्षी दिवस कब मनाई जाती है? तो राष्ट्रीय पक्षी दिवस जो है यह 12 नवंबर को प्रत्येक साल मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, कोशिका के अंदर सूचना का प्रवाह जो है किससे होता है, किसके द्वारा हो जाता है? तो कोशिका के अंदर सूचना का प्रवाह जो है यह आरएनए के द्वारा किया जाता है, यानी कि आरएनए के द्वारा होता है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, पांच प्रकार के रीट जारी करने का अधिकार किसके पास है? तो पांच प्रकार के रीट जारी करता है कौन? सर्वोच्च न्यायालय, ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय जो है पांच प्रकार का रीट जारी करता है और उच्च न्यायालय जो है छह प्रकार का रीट जारी करता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। पांच प्रकार का रीट कौन जारी करता है? सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट। नेक्स्ट है, चंद्रमा को पृथ्वी तक एक चक्कर लगाने में कितना समय लगता है? तो चंद्रमा को पृथ्वी का एक चक्कर लगाने में जो है लगभग 27 दिन 8 घंटा लगता है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, वैलेंटाइन दिवस जो है किस तिथि को मनाई जाती है? तो वैलेंटाइन दिवस जो है यह प्रत्येक साल 14 फरवरी को मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा।
नेक्स्ट है विश्व पृथ्वी दिवस जो है किस तिथि को मनाया जाता है? तो विश्व पृथ्वी दिवस जो है यह प्रत्येक साल 22 अप्रैल को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है शनि के रिंग की खोज जो है किसने किया था? तो शनि का जो रिंग है इसकी खोज किया था गैलीलियो ने। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है नियाग्रा जलप्रपात किसकी सीमा पर स्थित है? तो नियाग्रा जलप्रपात जो है यह अमेरिका एवं कनाडा देश की सीमा के बीच में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। अमेरिका और कनाडा देश की सीमा पर जो है नियाग्रा जलप्रपात स्थित है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है विश्व मधुमेह दिवस जो है मनाई जाती है किस तारीख को? तो विश्व मधुमेह दिवस जो है यह मनाया जाता है 14 नवंबर को प्रत्येक साल। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है मुगलों के विरुद्ध जो है लड़ने वाले प्रथम सिख गुरु जो है कौन थे? तो मुगलों के विरुद्ध जो है लड़ने वाले प्रथम सिख गुरु जो थे यह थे Guru Hargobind. Option number C यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है भारत का देशांतरीय विस्तार कितना है? तो भारत का देशांतरीय विस्तार जो है अड़सठ डिग्री सात ईस्ट से लेकर के शायद संतानवे डिग्री पच्चीस ईस्ट तक है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है मजदूर दिवस किस तिथि को मनाई जाती है? तो मजदूर दिवस जो है यह मनाया जाता है एक मई को प्रत्येक साल। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है अंजू बॉबी जॉर्ज का संबंध जो है किस खेल से है? तो अंजू बॉबी जॉर्ज का संबंध जो है यह लंबी कूद खेल से है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है राजा राम मोहन राय को पहली बार जो है युग्मदूत युग्मदूत जो है किसने कहा था? तो राजा राम मोहन राय को पहली बार युग्मदूत जो है सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है हड्डियों एवं दांतों को मजबूत रखने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? तो हड्डियों एवं दांतों को मजबूत रखने के लिए जो है कैल्शियम की आवश्यकता होती है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय एकता दिवस जो है यह इकतीस अक्टूबर को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है दो समानांतर दर्पणों के बीच रखे वस्तुओं का कितना प्रतिबिंब देखे जा सकते हैं? तो दो समांतर दर्पणों के बीच रखे वस्तुओं का जो है प्रतिबिंब देखा जा सकता है, कितना प्रतिबिंब बनेगा? तो यह अनंत प्रतिबिंब बनेगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है चीन का जो द ग्रेट वॉल है, यानी कि the great wall of China, इसका निर्माण जो है किसने करवाया था? तो the great wall of China का निर्माण जो है से हुआंग टी ने करवाया था। से हुआंग टी ने। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। से हुआ टी ने जो है चीन के ग्रेट वॉल का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट है जबलपुर जो है किस नदी के तट पर बसा हुआ है? तो जबलपुर जो है यह नर्मदा नदी के तट पर बसा हुआ है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है वायचुंग भुटिया का संबंध किस खेल से है? तो वायचुंग भुटिया का संबंध जो है फुटबॉल खेल से है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है भारत में तंबाकू की खेती किसने प्रारंभ की थी? तो भारत में तंबाकू की खेती जो है पुर्तगालियों ने जो है प्रारंभ किया था। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है गोवा जो है किस नदी के किनारे बसा है?
तो गोवा जो है यह मांडवी नदी के किनारे स्थित बसा है, यानी कि मांडवी नदी के किनारे स्थित है गोवा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है अदीना मस्जिद कहाँ पर स्थित है? तो अदीना मस्जिद जो है पश्चिम बंगाल में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है शांति निकेतन का संबंध जो है किस व्यक्ति से है? तो शांति निकेतन का संबंध जो है रविंद्रनाथ टैगोर व्यक्ति से है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है क्रिकेट खेल में विकेटों के बीच की दूरी कितनी होती है? तो क्रिकेट खेल में जो विकेट होता है, तीन विकेट होता है, इस पर गुली रखा रहता है, तो इसके बीच की दूरी जो है कितनी होती है? तो इसके बीच की दूरी जो है यह 22 गज होती है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है बाउल जो है किस राज्य की प्रमुख लोक नृत्य है? तो बाउल जो है यह पश्चिम बंगाल की, पश्चिम बंगाल की प्रमुख लोक नृत्य है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है चेचक रोग जो है किसके कारण होता है? तो चेचक रोग जो है विषाणु यानी कि वायरस के कारण होता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है ओरेविले स्थल का संबंध किस व्यक्ति से है? तो ओरेविले स्थल जो है इसका संबंध जो है यह अरविंद घोष से है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है निम्न ब्याज दर वाला ऋण जो है क्या कहलाता है? तो निम्न ब्याज दर वाला ऋण जो है यह सुलभ ऋण कहलाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है आनंद भवन का संबंध जो है किस व्यक्ति से है? तो आनंद भवन का संबंध जो है यह जवाहरलाल नेहरू से है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है जमशेदपुर जो है किस नदी के किनारे अवस्थित है? तो जमशेदपुर जो है यह स्वर्ण रेखा नदी के किनारे अवस्थित है जमशेदपुर। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है लखनऊ शहर किस नदी के तट पर स्थित है? तो लखनऊ शहर जो है यह गोमती नदी के तट पर स्थित है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है मुगल शासन में मनसबदारी प्रथा का प्रवर्तन जो है किसके द्वारा किया गया था? तो मुगल शासन में मनसबदारी प्रथा का प्रवर्तन जो है अकबर के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है नागालैंड जो है कब राज्य बना? तो नागालैंड जो है यह राज्य बना था उन्नीस ईस्वी में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है भारत के किस महान खिलाड़ी के जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो भारत के महान खिलाड़ी हैं, इनका नाम है मेजर ध्यानचंद। इन्हीं के जन्म दिवस पर जो है खेल दिवस मनाया जाता है 29 अगस्त को, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब की गई थी? तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना जो है सोलहवीं शताब्दी में किया गया था। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है लड़ाकू विमान जो है मिराज, मिराज जो है किस देश के द्वारा बनाया गया है? तो लड़ाकू विमान जो है मिराज यह जो है फ्रांस के द्वारा निर्माण किया गया है इसका। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है यात्रा जो है जात्रा किस राज्य का प्रमुख नृत्य है?
तो जात्रा जो है यह पश्चिम बंगाल का प्रमुख नृत्य है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है सेंट हेलेना स्थल का संबंध जो है किस व्यक्ति से है? तो सेंट हेलेना जो स्थल है इसका संबंध है नेपोलियन बोनापार्ट व्यक्ति से। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है विश्व का एकमात्र तैरने वाला जो है उद्यान है या कैबुल लामजाओ नेशनल पार्क कहाँ अवस्थित है? तो कैबुल लामजाओ नेशनल पार्क जो है विश्व का एकमात्र तैरने वाला उद्यान है, यह जो है मणिपुर में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल जो है किसने दिया था? तो डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल जो है यह वाटसन एवं क्रिक वैज्ञानिक ने दिया था, वाटसन एवं क्रिक ने दिया था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है श्रीनगर किस नदी के तट पर स्थित है? तो श्रीनगर जो है यह झेलम नदी के तट पर स्थित है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है लावणी जो है किस राज्य का प्रमुख लोक नृत्य है? तो लावणी जो है यह महाराष्ट्र का जो है प्रमुख लोक नृत्य है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है क्रिकेट खेल का जन्मदाता किस देश को माना जाता है? तो क्रिकेट खेल का जन्मदाता जो है यह इंग्लैंड देश को माना जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है अल्फ्रेड नोबेल जो है किस देश के निवासी थे? तो अल्फ्रेड नोबेल जो थे यह स्वीडन देश के निवासी थे। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है तेल द्वीप में बत्ती का तेल जो है किसके कारण ऊपर उठता है? तो तेल द्वीप जो होता है यानी कि जिसको बोलते हैं दिया सलाह, इसमें बत्ती का तेल जो है किसके कारण ऊपर उठता है? तो यह उठता है केशी तत्व क्रिया के कारण, ठीक है, कैपिलरी क्रिया के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है नासिक जो है किस नदी के तट पर स्थित है? तो नासिक जो है यह गोदावरी नदी के तट पर स्थित है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है मोटर चालक जो है पीछे के वस्तु को देखने के लिए किसका प्रयोग करता है? तो मोटर चालक जो है पीछे की वस्तु को देखने के लिए जो है उत्तल दर्पण का प्रयोग करता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है कुतुब मीनार की ऊंचाई जो है कितनी फीट है? तो कुतुब मीनार की ऊंचाई जो है, कुतुब मीनार की ऊंचाई 288 फीट है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है भारत में होम रूल लीग जो है इसकी स्थापना, होम रूल लीग की स्थापना पहली बार किसने कराया था, यानी कि किसने किया था? तो भारत में होम रूल लीग की स्थापना पहली बार जो है बाल गंगाधर तिलक ने किया था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है बोमफार्ट मापक्रम का प्रयोग किसकी गति को मापने के लिए किया जाता है? तो बोफार्ट मापक्रम जो होता है, बोफार्ट मापक्रम, इसका प्रयोग करते हैं हवा की गति को मापने के लिए। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है क्वार्टर्ज का रासायनिक नाम क्या है? तो क्वार्टर्ज का रासायनिक नाम है सिलिकॉन ऑक्साइड। सिलिकॉन ऑक्साइड जो है क्वार्टर्ज का रासायनिक नाम है एस आई ओ टू, ठीक है, एस आई ओ टू जो है सिलिकॉन ऑक्साइड, यह जो है क्वार्टर्ज का रासायनिक सूत्र है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। इसका रासायनिक नाम क्या है? तो क्वार्टर्ज का रासायनिक नाम हो जाएगा सिलिकॉन सिलिकॉन ऑक्साइड, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है पनिहारी जो है किस राज्य की प्रमुख लोक नृत्य है? तो पनिहारी जो है यह राजस्थान राज्य की प्रमुख लोक नृत्य है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है बेलूर जो है किस नदी के तट पर स्थित है? तो बेलूर जो है यांगची नदी के तट पर स्थित है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है लाइफ डिवाइन जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? तो लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक जो है यह है अरविंद घोष, ठीक है, कौन है? अरविंद घोष जो है लाइफ डिवाइन के पुस्तक के लेखक है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है एलिफेंटा जलप्रपात जो है भारत के किस राज्य में है? तो एलिफेंटा जलप्रपात जो है भारत के मेघालय राज्य में स्थित है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है रोम जो है किस नदी के तट पर स्थित है? तो रोम जो है यह टाइबर नदी के तट पर स्थित है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है भांगड़ा जो है भांगड़ा। नेक्स्ट है भांगड़ा जो है किस राज्य का लोक नृत्य है? तो भांगड़ा जो है यह पंजाब राज्य का लोक नृत्य है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है ब्रिटिश संसद के पहले भारतीय सदस्य जो है कौन थे? तो ब्रिटिश संसद के पहले भारतीय सदस्य जो है यह दादा भाई नौरोजी थे, जिसे वृद्ध व्यक्ति भी कहा जाता है, the old man of India. तो ब्रिटिश संसद के पहले भारतीय सदस्य जो है दादा भाई नौरोजी थे, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है महात्मा गांधी ने भारत में पहली बार सत्याग्रह का प्रयोग जो है कहाँ किया था? तो महात्मा गांधी ने जो है भारत में पहली बार सत्याग्रह का प्रयोग जो है चंपारण जो है चंपारण में किया था, चंपारण विद्रोह में, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है पेरिस जो है किस नदी के तट पर स्थित है? तो पेरिस जो है यह सीन नदी के तट पर स्थित है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है भारत में संवैधानिक सुधारों से संबंधित जो है मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट जो है कब प्रकाशित हुई थी? तो भारत में संवैधानिक सुधारों से संबंधित है मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट, यह प्रकाशित हुआ था 1919 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है मैं राज्य हूँ किसने कहा था? तो मैं राज्य हूँ यह कहा था लुई चौदहवां ने, लुई चौदहवें जो थे इन्होंने ही कहा था मैं राज्य हूँ। नेक्स्ट है मैं राज्य हूँ किसने कहा था? मैं राज्य हूँ उक्ति को कहा था लुई चौदहवें ने, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है इलेक्ट्रॉन की खोज जो है किसने किया था? तो इलेक्ट्रॉन की खोज जो है जे जे थॉम्सन ने किया था, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है बिहार का गांधी किसे कहा जाता है? तो बिहार का गांधी जो है यह डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है विटामिन ई का रासायनिक नाम जो है क्या है? तो विटामिन ई का रासायनिक नाम है टेकोफेरोल, ठीक है, टेकोफेरोल जो है विटामिन ई का रासायनिक नाम है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है किस देश में पहली बार साम्यवादी सरकार की स्थापना की गई थी?
तो रूस देश में पहली बार साम्यवादी सरकार की स्थापना किया गया था। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, आधुनिक भारत का मीरा जो है किसे कहा जाता है? तो आधुनिक भारत का मीरा जो है महादेवी वर्मा को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, रक्त का शुद्धिकरण कौन करता है? तो रक्त का शुद्धिकरण जो है किडनी करता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, ओंग जनजाति जो है, ओंग जनजाति कहाँ पर निवास करती है? तो ओंग जनजाति जो है यह अंडमान द्वीप पर निवास करती है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, प्रोटॉन की खोज किसने किया था? तो प्रोटॉन की खोज जो है गोल्ड स्टीन वैज्ञानिक ने किया था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, कारगिल विजय दिवस जो है किस तिथि को मनाई जाती है? तो कारगिल विजय दिवस जो है यह 26 जुलाई को मनाई जाती है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, मोहम्मद अली जिन्ना का निवास स्थान कहाँ स्थित था? तो मोहम्मद अली जिन्ना का निवास स्थान जो है यह मुंबई में था। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, निर्मल हृदय के नाम से किसे जाना जाता है? तो निर्मल हृदय के नाम से जो है मदर टेरेसा को जाना जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, भारत के कौन एक राष्ट्रपति जो है दार्शनिक थे? तो भारत के एकमात्र दार्शनिक राष्ट्रपति जो थे यह थे डॉक्टर एस राधाकृष्णन। ठीक है, डॉक्टर एस राधाकृष्णन जो थे एक ऐसे राष्ट्रपति थे जो कि एक दार्शनिक थे। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, पोखरण भारत के किस राज्य में स्थित है? तो पोखरण जो है भारत के गुजरात, तो पोखरण जो है भारत के राजस्थान राज्य में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, पोखरण में परमाणु परीक्षण जो है प्रथम बार कब किया गया था? तो पोखरण में परमाणु परीक्षण जो है प्रथम बार 18 मई उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी को किया गया था। 18 मई उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी को किया गया था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, सीमांत गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? तो सीमांत गांधी के नाम से जो है खान अब्दुल गफ्फार खान को जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, अस्पृश्यता का अंत जो है, अस्पृश्यता का अंत किस अनुच्छेद के द्वारा किया गया है? तो अस्पृश्यता का अंत जो है यानी कि छुआछूत का अंत जो है यह अनुच्छेद सत्रह के तहत किया गया है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, स्पेस एप्लीकेशन सेंटर कहाँ स्थित है? तो स्पेस एप्लीकेशन सेंटर जो है यह अहमदाबाद में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद के तहत सिख संप्रदाय को प्रदान किया गया है? तो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार जो है यह सिख समुदाय को दिया गया है अनुच्छेद 25 के तहत। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, लेडी विद द लैम्प के नाम से किसे जाना जाता है? तो लेडी विद द लैम्प के नाम से जो है फ्लोरेंस नाइटिंगेल को जाना जाता है, फ्लोरेंस नाइटिंगेल को। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा।
नेक्स्ट है, लाइटर में कौन सी गैस भरी जाती है? तो लाइटर में जो है ब्यूटेन गैस भरी जाती है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर हट जाएगा। नेक्स्ट है, न्यूट्रॉन की खोज जो है किसने की थी? तो न्यूट्रॉन की खोज जो है जेम्स चैडविक वैज्ञानिक ने किया था, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर हट जाएगा। नेक्स्ट है, वर्जिन एयरलाइंस जो है किस देश की विमान सेवा है? तो वर्जिन एयरलाइंस जो है यह यह जो है ब्रिटेन देश की विमान सेवा है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, टू बी और not to be, to be और नॉट टू बी पुस्तक के लेखक जो है कौन है? तो टू बी और नॉट टू बी जो पुस्तक है इसके लेखक जो है यह है रेयान नॉर्थ, ठीक है, रेयान नॉर्थ जो है टू बी और not not to be. Next है, टू बी और नॉट टू बी पुस्तक के लेखक जो है कौन है? तो टू बी और नॉट टू बी पुस्तक के लेखक है रेयान नॉर्थ, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, ईरान एवं इराक के बीच युद्ध जो है कब आरंभ हुआ था? तो ईरान एवं इराक के बीच जो है युद्ध आरंभ हुआ था 1980 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, मयूर सिंहासन को किसने बनवाया था? तो मयूर सिंहासन को जो है बनवाया था शाहजहां ने, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, शहीद ए अलाम के नाम से किसे जाना जाता है? तो शहीद ए अलाम के नाम से जो है सरदार भगत सिंह को जाना जाता है। सरदार भगत सिंह को जो है शहीद ए अलाम के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है, कायदे आजम के नाम से किसे जाना जाता है? तो कायदे आजम के नाम से जो है मोहम्मद अली जिन्ना को जाना जाता है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, स्काउट एंड गाइड के जनक जो है किसे माना जाता है? तो स्काउट एंड गाइड के जनक जो है यह है बेडन एवं पावेल, ठीक है, बेडन एवं पाउल को जाना जाता है, पावले को, ठीक है, बेडन एवं पावले जो है इन्हें ही स्काउट एंड गाइड के जनक कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे हट जाएगा। नेक्स्ट है, डायनामाइट के आविष्कारक जो है कौन थे? तो डायनामाइट के आविष्कारक जो है अल्फ्रेड नोबेल थे, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय सरदार फल, नेक्स्ट है, राष्ट्रीय रसदार फल अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो राष्ट्रीय रसदार फल अनुसंधान केंद्र जो है यह यह अवस्थित है नागपुर में, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो भारत का नेपोलियन जो है समुद्रगुप्त को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, बच्चा मनुष्य का पिता होता है, यह कथन जो है किसका है? तो बच्चा मनुष्य का पिता होता है, यह जो है कथन है विलियम वर्ड्सवर्थ का, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, the struggle is my life किसकी आत्मकथा है? तो the struggle is my life जो है यह आत्मकथा है नेल्सन मंडेला की, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, रेडियम की खोज जो है किसने किया था? तो रेडियम की खोज जो है मैडम क्यूरी ने किया था, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, एक्स किरण की खोज जो है किसने किया था? तो एक्स किरण की खोज जो है डब्लू, तो एक्स किरण की खोज जो है रोजंटन वैज्ञानिक ने किया था, ऑप्शन नंबर ए यहाँ बैठ जाएगा।
नेक्स्ट है, स्वतंत्रता पूर्व भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विभाजन जो है कब हुआ था? तो स्वतंत्रता से पहले जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन जो है यह हुआ था 1907 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, गोरखपुर जो है किस नदी के तट पर स्थित है? तो गोरखपुर जो है यह राप्ती नदी के तट पर, राप्ती नदी के तट पर स्थित है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, उड़न परी के नाम से किसे जाना जाता है? तो उड़न परी के नाम से पीटी उषा को जाना जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध का जन्म किस कुल में हुआ था? तो गौतम बुद्ध जो थे इनका जन्म हुआ था शाक्य कुल में, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, भाप इंजन की खोज किसने किया था? तो भाप इंजन की खोज जो है जेम्स वाट ने किया था, जेम्स वाट वैज्ञानिक ने। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। नेक्स्ट है, ग्रैंड ओल्ड मैन जो है किसे कहा जाता है? तो ग्रैंड ओल्ड मैन जो है यह कहा जाता है दादा भाई नौरोजी को। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बैठ जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, थैंक यू।